Hello everyone, welcome to success with Rai academy. 19 April 2021 के दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहली न्यूज़ है कि कोरोना से जंग को सरकार की ऑक्सीजन। कोरोना के बढ़ते संक्रमण और उसके अनुरूप ऑक्सीजन की आपूर्ति में कमी को पूरा करने के लिए केंद्र सरकार ने उद्योगों को ऑक्सीजन की आपूर्ति पर सोमवार से अगले आदेश तक प्रतिबंध लगा दिया है। हालांकि 9 उद्योगों को इस प्रतिबंध से छूट दी गई है। इसके अलावा रेलवे ने देश में ऑक्सीजन एक्सप्रेस ट्रेन चलाने का फैसला किया है। राउरकेला, जमशेदपुर, बोकारो और विशाखापट्टनम के इस्पात संयंत्रों से ऑक्सीजन लेकर यह ट्रेन मुंबई समेत देश के विभिन्न क्षेत्रों में पहुंचेगी। इसका ट्रायल पूरा कर लिया गया है और सोमवार को मुंबई से पहली ट्रेन ऑक्सीजन लेने के लिए रवाना हो जाएगी। केंद्रीय गृह सचिव अजय भल्ला ने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को लिखे पत्र में कहा है कि कोरोना संक्रमण के तेजी से बढ़ते मामले और उसकी वजह से मेडिकल ऑक्सीजन की मांग में बढ़ोतरी के मद्देनजर केंद्र सरकार द्वारा गठित उच्च अधिकारियों प्राप्त समूह दो ने औद्योगिक इस्तेमाल के लिए ऑक्सीजन आपूर्ति की समीक्षा की ताकि उसे देश में मेडिकल ऑक्सीजन की बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए दिया जा सके और लोगों की जिंदगियों को बचाया जा सके। नेक्स्ट न्यूज़ है, ड्रग्स रैकेट में लिप्त लोग रहम के हकदार नहीं, ये स्टेटमेंट दिया है सुप्रीम कोर्ट ने। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि मादक पदार्थों का कारोबार करने वाले लोग सीधे तौर पर मासूम पीड़ितों की मौत का कारण बनते हैं। सिर्फ इस बिना पर किसी को कम सजा नहीं दी जा सकती कि वह गरीब आदमी है और अपने परिवार का अकेला कमाने वाला है। कोर्ट ने कहा है कि ड्रग्स रैकेट में लिप्त लोग रहम के हकदार नहीं हैं। डीवाई चंद्रचूड़ और एम आर शाह की खंडपीठ ने narcotics drugs and psychotropics substance act के तहत सजा सुनाते हुए कहा कि पूरे समाज के हित को ध्यान में रखते हुए इस पर विचार करने की जरूरत है। खंडपीठ ने कहा कि अंडरवर्ल्ड की संगठित गतिविधियां देश के अवैध मादक पदार्थों की तस्करी और किशोर वय के लोगों को समेत बड़ी तादाद में लोगों को जानलेवा नशे का आदी बनाने, बनाना हाल के सालों में काफी बढ़ गया है। नेक्स्ट न्यूज है कि शरणार्थियों की सीमा नहीं बढ़ाएगा अमेरिका। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने अमेरिका आने वाले शरणार्थियों की सीमा नहीं बढ़ाने के फैसले का बचाव करते हुए कहा कि उनका प्रशासन एक समय में दो काम नहीं कर सकता। डेलावेयर में संवाददाताओं से बात करते हुए अमेरिकी राष्ट्रपति ने कहा कि दक्षिणी अमेरिकी सीमा पर बेसहारा बाल प्रवासियों में बढ़ोतरी के चलते शरणार्थियों पुनर्वास कार्यालय पर पहले ही काफी बोझ है। इसे देखते हुए उनका प्रशासन अमेरिकी, अमेरिका आने वाले शरणार्थियों की सीमा को तत्काल नहीं बढ़ा सकता। बाइडेन ने कहा है कि हम संख्या बढ़ाने जा रहे हैं, लेकिन मुसीबत यह है कि सीमा पर युवाओं के आने का संकट है। नेक्स्ट न्यूज है कि इलेक्ट्रिक वाहनों में अव्वल होगा देश, ये स्टेटमेंट दिया है नितिन गडकरी ने।
अगले छह महीने में लिथियम ऑयल बैटरी निर्माण पूरी तरह से देश में ही होने लगेगा। इसके दम पर आने वाले दिनों में भारत इलेक्ट्रिक वाहनों के निर्माण में दुनिया भर में अव्वल होगा। ई कॉमर्स फर्म अमेजॉन के संभव सम्मेलन को वर्चुअल प्लेटफॉर्म के ज़रिए संबोधित करते हुए केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने रविवार को ये बात कही है। सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय गडकरी ने कहा कि इलेक्ट्रिक वाहन के निर्माण में भारत आन, आगे बढ़ रहा है। कुछ समय में हम नंबर एक निर्माण निर, निर, निर्माता होंगे। सभी प्रतिष्ठित ब्रांड आज भारत में मौजूद हैं। सूक्ष्म, लघु एवं मध्यम उद्यम यानी कि एमएसएमई मंत्रालय की ज़िम्मेदारी भी निभा रहे हैं। गडकरी ने स्वदेशी बैटरी टेक्नोलॉजी इलेक्ट्रिक वाहनों को परिवहन का सर्वाधिक प्रभावी माध्यम बनाएगी। वित्त मंत्री का भरोसा नहीं लगेगा देशव्यापी लॉकडाउन। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने रविवार को उद्योग जगत को भरोसा दिलाया है कि देशव्यापी लॉकडाउन नहीं लगाया जाएगा। कोरोना की दूसरी लहर में लगातार बढ़ते संक्रमण को देखते हुए देश भर में लॉकडाउन लगाए जाने के प्रयास शुरू हो गए थे। ऐसे में अनिश्चितता बढ़ने से श्रमिकों के पलायन की आशंका बढ़ रही है। Federation of Indian small medium enterprises यानी कि फिस्मे के अध्यक्ष अनिमेश सक्सेना ने बताया कि फोन पर वित्त मंत्री ने कहा है कि देशव्यापी लॉकडाउन की योजना नहीं है। संक्रमण फैल फैलने से रोकने के लिए छोटे कंटेनमेंट जोन बनाए जाएँगे। वित्त मंत्री ने कहा कि प्रधानमंत्री और गृह मंत्री राज्यों से संपर्क कर स्थिति की निगरानी कर रहे हैं। राज्यों में ऑक्सीजन से लेकर अन्य दवाइयाँ आदियों की उपलब्धता सुनिश्चित कराई जा रही है। सीतारमण ने एमएसएमई की अन्य चिंताओं के बारे में भी सक्सेना से जानकारी मांगी है। नेक्स्ट है कि दूसरी लहर के बाद भी दोहरे अंक में रहेगी विकास दर। ये स्टेटमेंट दिया है नीति आयोग ने। कोरोना की दूसरी लहर से ज़्यादा अनिश्चितता का सामना करने के लिए देश को तैयार रहना होगा। यह अनिश्चितता उपभोक्ताओं और निवेशकों दोनों के स्टेटमेंट में देखी जा सकती है। हालाँकि इस लहर का सामना करने के बाद भी आर्थिक विकास दर दोहरे अंक पर बनी रहेगी। नीति आयोग के उपाध्यक्ष राजीव कुमार ने रविवार को ये बात बोली है। राजीव ने कहा कि देश कोरोना को हराने में कार हराने के कगार पर है, लेकिन ब्रिटेन व अन्य देशों से कुछ नए स्ट्रेन के कारण इस बार स्थिति ज़्यादा मुश्किल हो गई है। सर्विस सेक्टर व ऐसे ही कुछ सेक्टर पर सीधे प्रभाव के साथ साथ दूसरी लहर से आर्थिक माहौल में अनिश्चितता बढ़ेगी। इसके लिए हमें तैयार रहना होगा। नेक्स्ट है, कोरोना काल में ग्रामीण अर्थव्यवस्था की मजबूती के लिए कृषि निर्यात को प्रोत्साहन। कोरोना काल में ग्रामीण अर्थव्यवस्था को और मज़बूत बनाने के लिए सरकार कृषि निर्यात के प्रोत्साहन में जुट गई है। पिछले सप्ताह इस दिशा में वाणिज्य व उद्योग मंत्री पीयूष गोयल के नेतृत्व में एक बैठक की गई, जिसमें वाणिज्य सचिव के साथ कृषि और प्रसंस्करण खाद्य उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण यानी कि एपिडा के वरिष्ठ अधिकारियों ने भाग लिया।
एपिडा कृषि वस्तुओं के निर्यात प्रोत्साहन के लिए नोडल एजेंसी है। वैश्विक स्तर पर खाद्य वस्तुओं की मांग में काफ़ी बढ़ोतरी हुई है और भारत बड़े निर्यातकों के रूप में उभरा है। खाद्य निर्यातक या निर्यात को और बढ़ाने की दिशा में मंत्रालय स्तर पर निर्यातकों की मदद के लिए बैठक में दिशा निर्देश दिए गए हैं। एपिडा समय समय पर खाद्य वस्तुओं के निर्यात प्रोत्साहन के लिए वर्चुअल तरीके से क्रेता विक्रेता सम्मेलन आयोजित करेगा और कृषि उत्पादकों को उसमें हिस्सा लेने के लिए प्रेरित करेगा। नेक्स्ट पेज है एडिटोरियल पेज। एडिटोरियल पेज में तीन आर्टिकल हैं। पहला आर्टिकल है कारगर साबित होंगे पुराने सबक, और ये आर्टिकल लिखा है क्रिसिल के मुख्य अर्थशास्त्री धर्मकीर्ति जोशी द्वारा। देखिए, जो पुराना लॉकडाउन यानी पिछले साल जो लॉकडाउन लगाया गया था वो किसी तैयारी के साथ नहीं था, इसलिए भारतीय अर्थव्यवस्था को काफ़ी क्षति पहुंची थी। तो वैसी गलतियां अब इस बार नहीं की जाएंगी। पिछले कुछ अरसे के दौरान भारतीय अर्थव्यवस्था ने सामान्य होकर गति पकड़ना शुरू ही किया था कि कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर आ धमकी। यह लहर पहले दौर से कहीं ज़्यादा कहर बरपा रही है। वैसे तो देश में कोरोना के 80 प्रतिशत नए मामले 10 राज्यों में ही सिमटे हुए हैं, लेकिन यह संक्रमण दूसरे प्रदेशों में भी तेजी से फैल रहा है। सर्वाधिक प्रभावित राज्यों का स्वास्थ्य संबंधी बुनियादी ढांचा इससे पड़ते दबाव के आगे चरमराता दिख रहा है। कोविड नाइन्टीन का नाम आते ही अचरज, अनिश्चितता, जोखिम और आर्थिक परिदृश्य में अप्रत्याशित एवं औपचिक औचक परिवर्तन जैसे भाव मन में आने लगते हैं। इसे लेकर पिछले साल भी यही हाल था, परंतु एक परिवर्तन अवश्य आया है। वह यह है कि इस बार ये घरेलू ये जो पहलू है उतने अनिश्चित एवं तीव्रगामी नहीं है। इसका कारण यही है कि कोरोना को लेकर चिंता कमोवेश पिछले साल अप्रैल जितनी ही है, लेकिन कई संदर्भों में स्थितियां बदली हुई हैं। गत वर्ष यह हमारे लिए एकाएक आई आपदा और अबूझ पहेली जैसा था, जबकि इस साल न केवल इस जानलेवा वायरस को लेकर समझ बढ़ी है, बल्कि हमारे पास वैक्सीन जैसा हथियार भी उपलब्ध हो गया है। देश में 45 वर्ष से अधिक उम्र वालों के लिए टीके की अनुमति के साथ ही टीकाकरण की रफ्तार खासी में खासी तेजी आई है। बहरहाल इस मामले में दूसरे देशों का अनुभव यही कहता है कि महामारी की दूसरी लहर भले ही पहले से अधिक भयावह हो, लेकिन यह आर्थिक मोर्चे पर कम खतरनाक होगी, क्योंकि लोग वायरस और वास्तविकता के साथ ताल मिलाकर चलना सीख रहे हैं। फिर भी यदि इसके आर्थिक दुष्प्रभाव की बात की जाए तो विनिर्माण क्षेत्र पर इसका सेवा क्षेत्र से कुछ कम असर पड़ेगा। अमेरिका और यूरोप में दूसरी तीसरी लहर का तजुर्बा यही बताता है कि सख्त लॉकडाउन के बावजूद विनिर्माण गतिविधियां उतनी ही बुरी तरह प्रभावित उतनी बुरी प्रभावित नहीं हुई है। भारत में भी हमें यही उम्मीद है, क्योंकि विनिर्माण में उतना परस्पर व्यक्तित्व संपर्क नहीं होता। हालाँकि सेवा क्षेत्र इसके असर से उतना अछूता नहीं रह पाएगा। खासतौर से संपर्क आधारित सेवाओं पर इसकी सबसे अधिक मार पड़ेगी। आतिथ्य सत्कार और पर्यटन जैसे क्षेत्र इस मामले में प्रमुख हैं, जो पिछले एक साल से ही कोरोना की तपिश झेल रहे हैं और उन्हें पर्याप्त नीतिगत सहायता भी नहीं मिल सकी है। उन पर फिर से सख्त नियम लागू हैं। नेक्स्ट है, शरणार्थी नहीं, घुसपैठिए हैं रोहिंग्या। और यह आर्टिकल लिखा है जम्मू केंद्रीय विश्वविद्यालय में अधिष्ठाता छात्र कल्याण प्रोफेसर रसाल सिंह ने। एक रोहिंग्या घुसपैठी मोहम्मद सलीमुल्लाह की याचिका पर उच्च न्यायालय का निर्णय कई मायनों में महत्वपूर्ण है। उसमें उसने जम्मू कश्मीर प्रशासन द्वारा कठुआ जिला सहित हीरनगर सॉरी हीरानगर डिटेंशन सेंटर में रखे गए 170 रोहिंग्या घुसपैठियों की तत्काल रिहाई की मांग की थी। इसके अलावा जम्मू कश्मीर प्रशासन द्वारा शुरू की गई रोहिंग्या घुसपैठियों की पहचान और उनके स्वदेश रवानगी की कार्रवाई पर रोक लगाने की मांग की थी। साथ ही गृह मंत्रालय को यह निर्देश देने की भी गुजारिश की थी कि वह अनौपचारिक शिविरों में रह रहे रोहिंग्या शरणार्थियों को तीव्र गति से शरणार्थी पहचान पत्र जारी करे, ताकि इन तथाकथित शरणार्थियों का कथित उत्पीड़न न हो सके। लेकिन उच्चतम न्यायालय ने न सिर्फ़ हिरासत में लिए गए घुसपैठियों की रिहाई के लिए आदेश देने से मना कर दिया, बल्कि प्रशासन द्वारा घुसपैठियों को वापस वापस भेजने के लिए की जा रही कार्रवाई में हस्तक्षेप से भी इनकार कर दिया है। न्यायालय ने कहा है कि अनुच्छेद बत्तीस सिर्फ़ देश के नागरिकों पर ही लागू होता है। हालाँकि उसने उसने घुसपैठियों को वापस भेजने के लिए तय प्रक्रिया का पालन करने का निर्देश सरकार को अवश्य दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने इस निर्देश को असम में घुसपैठियों की भारी समस्या से निपटने के लिए उसके द्वारा पूर्व में दिए गए राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर बनाने के निर्णय की निरंतरता में देखा जाना चाहिए। पिछले साल जो लोग अविभाजित भारत के विस्थापित शरणार्थियों को नागरिकता देने संबंधी नागरिकता संशोधन कानून यानी सीएए के विरोध में दिल्ली में खूनी खेल खेल रहे थे और शाहीन बाग में टेंट तान कर बैठे थे, वही लोग आज इन अवैध घुसपैठियों को सिर पर बैठाने और सारे अधिकार देने की वकालत कर रहे हैं। यह विडंबनापूर्ण व्यवहार है। राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर का विरोध भी इसी कारण किया जा रहा था, ताकि इस प्रकार के अवैध घुसपैठियों की पहचान और प्रत्यर्पण न किया जा सके। इन्होंने अपने वास्तविक मंसूबों को छिपाते हुए भारतीय मुसलमानों को नागरिकता छिपने का डर दिखाता है और उन्हें भड़काया गया है। यह सब हिंदुओं के बाद भारत के दूसरे बहुसंख्य समुदाय मुसलमानों के एक मुश्त वोट मुट्ठी में करने की जुगत थी। आज़ादी से लेकर आज तक कई राजनीतिक दल और अनेक झोला छाप स्वदेशी स्वयंसेवी संगठन इन तथाकथित अल्पसंख्यकों के हिमायती दिख रहे हैं, अपना उल्लू भी सीधा कर रहे हैं। वे अवैध घुसपैठियों घुसपैठी न सिर्फ़ स्थानीय सीमित संसाधनों संसाधनों पर बोझ हैं, बल्कि राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए भी बहुत बड़ा खतरा है। नेक्स्ट आर्टिकल है संकट का सही सबक। देश भर में एक सौ बासठ ऑक्सीजन प्लांट लगाने की मंजूरी के बाद अब यह सुनिश्चित किया जाना चाहिए कि अधिकाधिक प्लांट यथाशीघ्र कार्य करना प्रारंभ कर दें। बेहतर हो कि केंद्र के साथ राज्य सरकारें भी इस पर निगाह रखें कि ये प्लांट समय पर कार्य करना शुरू कर दें। यह काम प्राथमिकता के आधार पर इसलिए किया जाना चाहिए क्योंकि देश के विभिन्न शहरों में ऑक्सीजन की कमी वास्तव में महसूस की जा रही है। इसके चलते कोरोना के मरीजों और उनके परिवार वालों की चिंता व्याप्त है। चिंता पैदा करने का काम कोरोना मरीजों के उपचार में उपयोगी इंजेक्शन रेमडेसिविर की अनुपलब्धता भी कर रहा है। यह ठीक है कि फार्मा कंपनियों ने इसके दाम कम कर दिए हैं, लेकिन इसका लाभ तो तब मिलेगा जब यह इंजेक्शन आसानी से भी उपलब्ध हो सके। स्पष्ट है कि इंजेक्शन की उपलब्धता बढ़ाने के लिए भी युद्ध स्तर पर कार्य करने की जरूरत है। तो ये आज का 19 अप्रैल 2021 का DAINIK JAGRAN का राष्ट्रीय संस्करण था। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।